नमस्कार दोस्तों अगर आप भी मेरे बताए हो तरीके से गरम पानी में शहर्द लेना शुरू कर देंगे तो आप ना जाने कितने भ्यंक और रोगों से लड़ पाएंगे उनको जड़ से खतम कर पाएंगे वो भी सिरफ घर बैठे बैठे देखे सबसे बड़ा जड़ हमारा क्या है आजकल की खान पान अगर हम मोटे हैं या बिमार हैं या बहुत सारे बिमारियां जो आजकल के समय में इतनी ज़ादा बढ़ गई हैं उनका सबसे बड़ा रीजन कभी आपने बैठ कर सोचा है आपका लाइस्टाइल आप एक तो टा की होती है कमी तो घर पे फ्रेश फूट बनाने की जगा आप यूज़ करते हैं टेट्रापक्स या रेस्टोरेंट्स का फूट रेस्टोरेंट्स के फूट्स में बहुत जदा ओईल होता है और खाने की गुनवनता बिलकुल खतम हो जाती है क्योंकि वो बार-बार उसी खा आप लोग एडवर्टीजमेंट देखते हैं जूसिस की की जूसिस बहुत अच्छे हैं सूप बहुत अच्छे मिल रहे हैं पांच मिनट में सूप तयार पांच मिनट में जूस तयार लेकिन कभी आपने सोचा है कि वो प्रिजरवेटिव मिले होते हैं वो प्रिजरवेटि जब भी खाना खाएं एक healthy diet खाएं जब सुभाब निकलते हैं तो नाश्ता बहुत लोग skip कर देते हैं नाश्ता skip करने की जगा आप टीनो टाइम बराबर का खाना खाएं थोड़ा time से पहले उठें क्योंकि जब आप नाश्ता skip करते हैं तो lunch और dinner आप ज़ादा करते हैं क्योंकि आपकी भूख उतनी ज़ादा होती है और ऐसे में उस भूख के time अगर आपके सामने कोई भी food डाल दिया जाए चाहे वो समोसे हो ब्रेट पकोड़े हो या कोई भी tetra packed food हो तो आप उसको बहुत जल्दी intake करते हैं तो ऐसे में आपका शरीर जादा फूलने लगता है और जब दो time का खाना एक time में खाते हैं बहुत लंबे time का gap देते हैं तो आपकी intestine यानी जो आते हैं आपकी आतों पर load पड़ता है जिसे कि खाना digest होने की जगा वो सड़ने लगता है आपके शरीर में और वो सड़ा हुआ खाना आपके शरीर में fat बढ़ाता है आपकी शरीर में glucose की मात्रा को बढ़ातेता है और ऐसे धीरे धीरे करते करते ना आपका पाचन तंत्र तो इतना बिगड़ जाता है कि इसकी कोई हदी नहीं है तो एक तो अपने रूटीन में योगासन एक्सेसाइस को ज़रूर शामिल करें आज हम बात करने वाले हैं शहद के बारे में शहद के अद्भूत फायदे इसके बारे में मैं क्या बलकि आयोवेग में भी बहुत अच्छे से इसका जिकर किया गया है कि शहद हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़ादा फायदेमंद है अगर आपकी पाचन क्रिया बहुत ज़ादा वीक है आपको खाना खाने के बाद acidity बहुत ज़ादा बनती है blotting की समस्या है आपको खटी डिकारे आती है आपका पेट फूने लगता है या आपको बहुत ज़ादा heaviness फील होता है या आप सिर्फ single एक रोटी खाते हैं और कहते हैं कि मेंको तो हवा पानी भी लग जाता है तो कभी आपने सूचा है कि वो हवा पानी का reason क्या है क्योंकि आपका पाचन तंत्र बहुत कमजोर है आपका metabolism बहुत कमजोर है जो आप खाते हैं वो आपके digestive नहीं हो पाता और उस खाने से आपको energy की जगा वो आपके fat में convert हो जाता है तो ऐसे में अगर आप शहद का seven करेंगे तो शहद में होते हैं antiseptic, antiviral, antibacterial gun जो आपके पेट को ठीक रखते हैं और जिससे कि आपके अंदर जितना भी गंद की जमा हो गई आपके पेट में उसको अच्छे से detox करते हैं आपके पेट को hydrate रखते हैं जिससे कि आपके पेट का जो pH level है वो अच्छे से maintain रहता है proper hydration बनी रहती है तो इससे जो आपके कब्स की शिकायत है वो दूर होती है आप अच्छे से fresh हो पाते हैं जिससे आपके सारे waste toxins आपके potty के थरू आपके urine के थरू बहार निकल जाते हैं और आपकी पाचन, तंत्र जो है वो पहले से बहुत ही भेतर हो जाती है अगर आप शहद और गरम पाने लेते हैं तो इससे आपकी रोग प्रतीरोदर शमता बढ़ती है कच्चा शहद enzymes से सम्रिध होता है ये vitamin और खनिट से भरपूर होता है ये हमारे शरीर की सारी नसों को सारे organs को bacteria से जो हानिकारा bacteria होते हैं उनसे दूर रखता है इसमें होता है antioxin जो हमारी तवचा को अंदर से साफ करता है और उसको naturally तरीके से निखारता है जब आपके body अंदर से साफ हो जाएगी आपके organs में जितनी भी गंदी की जमाती आपके पूरे शरी में जो गंदी की जमाती तो उससे क्या होगा आपकी रोग प्रतिरोदर शमता बढ़ेगी आप जल्दी जल्दी बिमार नहीं होंगे अगर आपको यकीन नहीं तो आप एक महिना गरम पानी में शहर लेकर देखें और फिर देखें आपके अंदर होने वाले बदलाव अगर आप शहर और गरम पानी लेते हैं तो इससे सबसे बड़ी अच्छी चीज़ क्या होती है आपके कील मुहासे और अलर्जी दूर होती है अगर आपको भी पिमपल आने की समस्या है या आपके स्कीन बहुत दा मुर्जा गई है आपके स्कीन में मौश्टर खतम हो गया है डल पढ़ गई है तो एसे में, सुभा आप गरम पानी में शहर ले, कैसे लेना है मैं वीडियो के आखिर में बताऊंगी, ऐसे लेने से एक तो क्या होगा, आपके पिंपल जो है, आपके कील मुहा से जो भी निकल रहे है, वो बिल्कुल दूर हो जाएंगे, आपके स्किन का जो नाचल ग्लो है, वो बढ़ेगा, और अगर आपको शिक चहरे पर अलग सा नूर आ चुका है, अलग सा ग्लो आ चुका है, आप चाहे तो हनी फेशल भी कर सकते हैं, अगर आप इस पर चाहते हैं, वीडियो लेकर आओ, तो कमेंट जरूर करिएगा, क्योंकि जो हनी आप खाएंगे, इससे आप इंटरनली तो निखरेंगे, और आप नोटिस करेंगे कि जो आपको एस्तमा की समस्या थी, आपके एकदम गले में जो खराश रहती थी, वो बिल्कुल दूर हो गई है, आपका कंजेशन प्रॉब्लम एकदम खतम हो जाएगा, बल्कि मैं तो आपसे कहूंगे, जो आपके घर में छोटा बच्चा है, चाहे वो एक साल का है, उसको भी जरूर शहर चटाएं, इससे उसके अंदर की जो सर्दी है, वो बिल्कुल निकल जाएगी, और उसकी छाती एकदम साफ हो जाएगी, क्योंकि छोटे बच्चों को कंजेशन बहुत जादा बनता है, क्योंकि वो बच्चे ना तो अपने बलगम के उसको खतम करेगा, आपके शरीर में जितना भी ओर्गन्स पे लोड आ चुका है, लिवर पे फैट आ चुका है, उसको रिड्यूस करेगा, अगर आप जिन्दी की बर अपने हाट को स्वास्त रखना चाहते हैं, तो गरम पानी में शहत का सेवन करें, क्योंकि ये क्या होग तो हमारे दिल तक ठीक से पहुँच नहीं पाता, जिससे हमें हार्ट अटक जैसी समस्या हो जाती है, या हार्ट से लिटेट कोई भी प्रॉब्लम हमें आने लगती है, तो अगर आप भी चाहते हैं, आपको हिर्दे से लिटेट कोई भी समस्या ना हो, तो गरम पानी में र की juices के जगागर आप directly food को intake करते हैं तो इससे आपके शरीर में अच्छा असर आता है आपकी skin अच्छी रहती है आपकी body आदा से cleanse रहती है तो कोशिश करें जो packet foods होते हैं उनको बिलकुल avoid करें आपका वजन घटेगा ही घटेगा जादा मिर्च मसाले वाले खाना ना खाएं जादा नमक, जादा मिर्ची आपके शरीर में water level बढ़ाता है बिमारियां बढ़ाता है अगर नमक की मात्रा जाएगी पानी की मात्रा जाएगी तो आपके bulges यानि side fight दिखने लगता है इन सबसे बच पाएंगे तो I hope कि आपको मैं बहुत सारी चीज़ें clear कर पाई हूँ तो शहद आपके शरीर के लिए वर्दान है फ्लीज इसका इस्तमाल करें अपने बच्चों को दें खुद इस्तमाल करें अब जानते हैं इसको लेना कैसे है आपने एक चमच चहद का एक कब गरम पानी में यानि लुक वांम वाटर में ज्यादा गरम नहीं लुक वांम वाटर में आपने उसको mix करना है और सुभा के ताइम खाली पेट बासी मूँ यानि जो आपके लार है मूँ की वो आपके पेट के अंदर जानी चाहिए उपसे पानी आप इसको पी लीजे और फिर तीन चाग लास पानी और पीजे इससे क्या होगा आपके मूँ की लार पेट में जाएगी एसेड शान्त होगा और आप इतनी सारी बिमारियों से बच पाएंगे तो ऐसे कुछ बहतरीन देखने के लिए मेरे साथ जोड़े रहें अच्छा हेल्थी खाना खाएं पानी बहुत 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 जादा पीएं तो हमेशा आपके लिए में कुछ ऐसा ही बहतरीन लाती रहूँगी आपके सेहत का खयाल रखती रहूँगी आपके जिन्दकी को खुशनुमा बनाती रहोंगी मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई, टेक केरें, स्टे हिल्दी